Hello friends and dear students, today we will discuss the qualitative analysis of carbohydrates. या आप carbohydrates की जो एनालिसिस है उसको लैब में भी कर सकते हैं इन मेथड्स के द्वारा, या फिर आप को एग्जाम में पूछा जाता है कि क्या कैसे कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट करते हैं, तब भी आप इसको लिख सकते हैं। अगर हम देखा जाए तो बहुत सारे टेस्ट होते हैं। अगर हम चाहें तो इनको ब्रॉड क्लासिफिकेशन कर सकते हैं ऑन the basis of कि किस लिए हम इनका प्रयोग कर रहे हैं, क्या पर्पज़ है उसका। अगर आपको कोई अननोन सैंपल दिया जा रहा है जिसकी आपको टेस्टिंग करनी है और बतानी है कि वहाँ पर कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है, तो एक कॉमन टेस्ट आप परफॉर्म कर सकते हैं। अगर रिड्यूसिंग carbohydrates के लिए टेस्ट करने हैं, यानी कि आपको जो सैंपल दिया गया उसमें रिड्यूसिंग carbohydrates हैं या रिड्यूसिंग शुगर्स हैं या नहीं, उनके लिए दूसरे प्रकार का टेस्ट किया जा सकता है। मोनोसेक्राइड्स carbohydrates को पकड़ने के लिए एक प्रकार का टेस्ट होता है। एक पॉलीसेक्राइड टेस्ट को पकड़ने के लिए, जो पॉलीसेक्राइड सॉरी carbohydrates होते हैं उनको पकड़ने के लिए पॉलीहाइड्रेट टेस्ट कर सकते हैं, पॉलीसेक्राइड टेस्ट। और लास्ट में एक टेस्ट कर सकते हैं, कंफर्मेशनरी टेस्ट है। इस टेस्ट के द्वारा आप कौन सा कार्बोहाइड्रेट या कौन सा पर्टिकुलर कार्बोहाइड्रेट, डाइसेक्राइड या मोनोसेक्राइड प्रेजेंट है, उसको हम लोग जो है कंफर्मेशनरी टेस्ट के द्वारा जो है पकड़ते हैं। तो अगर कॉमन टेस्ट की बात करें तो ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है molish test इसमें और एक होता है एंथ्रोन टेस्ट। इन दोनों को भी हम लोग आगे जो है वो करेंगे, कंप्लीट करके देखेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट जो रिड्यूसिंग carbohydrates के लिए टेस्ट करते हैं उसमें दो बहुत ही फेमस टेस्ट हैं, एक होता है फेलिंग्स टेस्ट और दूसरा Benedict test. ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं। अगर मोनोसेक्राइड्स के लिए बात करें तो इसमें जो है एक होता है बॉर्फर्ड टेस्ट, ठीक है, दूसरा होता है selling one one off test, जो कि कीटोनिक ग्रुप को पकड़ने के लिए कि कीटोनिक मोनोसेक्राइड है या कि एल्डिहाइडिक कीटो ग्रुप वहाँ पर है, तो उसको पकड़ने के लिए किया जाता है। बायल्स टेस्ट जो है वो पेंटोज टेस्ट यानी कि पेंटोज शुगर को पकड़ने के लिए बायल्स टेस्ट किया जाता है। और गैलेक्टोज को पकड़ने के लिए, गैलेक्टोज के लिए जो मोनोसेक्राइड टेस्ट गैलेक्टोज के लिए करते हैं वो tollens test कह सकते हैं आपको, या मुसिक टेस्ट आप कह सकते हैं। पॉलीसेक्राइड को पकड़ने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक टेस्ट है, that is iodine test, जो कि स्टार्च या आ, को पकड़ने के लिए जो हम लोग या ग्लाइकोजन को पकड़ने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। और कंफर्मेशनरी टेस्ट जो होता है जिसको हम लोग phenyl hydrazine test भी कहते हैं या osazone फॉर्मेशन टेस्ट भी बोलते हैं। और ये जो टेस्ट है ये अभी हम लोग लास्ट में जब इसको देखेंगे तो हम देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट रिजल्ट शो करता है डिफरेंट कंपाउंड्स के साथ carbohydrates के, और आपको कंफर्मेशन देता है कि कौन से कार्बोहाइड्रेट यहाँ पर प्रेजेंट है। तो आइए शुरू करते हैं, ज़्यादा समय न लेते हुए इसको एक एक करके सबको देखते हैं और इनके प्रोसीजर को समझने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से इनको करते हैं। अगर कॉमन टेस्ट फॉर carbohydrates की बात करें, यानी कि अननोन सैंपल्स जो आपको दिए गए हैं आपको चेक करना है कि वहाँ पर कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है, तो आप ये टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं। इसमें से जो पहला टेस्ट है वो है मॉलिन्स टेस्ट। और molish test को जो है करने के लिए सिंपल सा एक प्रोसीजर है। टेस्ट ट्यूब ले लीजिए, ठीक है, उसमें आपका जो सैंपल है उसका सोल्यूशन तैयार करिए और उसमें से दो एम एल सैंपल का सोल्यूशन ले लीजिए। और ये जो मॉलिस का रिएजेंट होता है that is five percent solution of naphthol in alcohol.
ठीक है, पाँच ग्राम नेप्थॉल को लेके अल्कोहल के अंदर उसका एक सोल्यूशन तैयार कर लीजिए, that is known as five percent solution of naphthol in alcohol. इसके दो ड्रॉप्स लेने, that is known as also Molisch reagent, ठीक है, ये मॉलिस रिएजेंट है यहाँ पर, ठीक है। तो नेप्थॉल को लेना है फाइव परसेंट सोल्यूशन, दो ड्रॉप आपके सोल्यूशन के अंदर मिला लेना है उसको, और फिर एक एम एल उसमें concentrated H two S O four डालना है, ठीक है। तो ब्लूइश वायलेट रिंग मिलेगी जहाँ पर टेस्ट ट्यूब में आपका H two S O four और जो ये आपने ऊपर सोल्यूशन ले रखा है ये ये दोनों जहाँ मिल रहे होंगे वहाँ पे या तो ब्लूइश वायलेट रिंग मिलेगी आपको, या पूरा का पूरा जो सोल्यूशन है वो वायलेट कलर का हो जाएगा। एक बात ध्यान रखिएगा कि concentrated H two S O four जो है वो ड्रॉप बाय ड्रॉप धीरे धीरे मिलाइएगा, पूरा एक साथ मत मिला दीजिएगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे वायलेट कलर या वायलेट कलर की रिंग मिल रही है, इसका मतलब कि कार्बोहाइड्रेट वहाँ पर प्रेजेंट है। आइए बात करते हैं एंथ्रोन टेस्ट की, जो कि दूसरा टेस्ट है कॉमन टेस्ट में। यहाँ पर भी हमको दो एम एल अपना सॉरी यहाँ पे दो एम एल हमको टू टू परसेंट एंथ्रोन लेना है in concentrated H two S O four. तो एंथ्रोन टेस्ट का रिएजेंट जो है वो है दो परसेंट यानी दो ग्राम सॉरी पॉइंट टू ग्राम जो है एंथ्रोन लेकर के और concentrated H two S O four में आप उसका सोल्यूशन तैयार कर सकते हैं, that is known as anthrone test reagent. तो दो एम एल इसका लेना है आपको N two percent solution anthrone का concentrated H two S O four में, और उसमें दो ड्रॉप अपना टेस्ट सैंपल, जो भी टेस्ट जिसकी जिस कंपाउंड को आपको टेस्ट करना है या जो आपका टेस्ट सैंपल है उसको हमको दो ड्रॉप्स ले लेना है। उसके बाद बॉयल करना है दस मिनट के लिए, ठीक है। बॉयल करेंगे इन वाटर बाथ, यानी वाटर बाथ ऑन कर लीजिएगा, उसके ऊपर इसको दस मिनट के लिए क्या करेंगे आप बॉयल करेंगे। ब्लूइश ग्रीन कलर आपको मिलेगा। अगर ब्लूइश ग्रीन कलर आपको मिलता है तो आप समझ जाइएगा कि वहाँ पर कार्बोहाइड्रेट है, यानी कि molish test करके या एंथ्रोन टेस्ट करके हम समझ सकते हैं कि कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट है या नहीं। तो ये these are the common test. आइए अब बात करते हैं test for reducing property of carbohydrate या फिर रिड्यूसिंग शुगर्स अगर प्रेजेंट हो तो उनको हम कैसे पकड़ेंगे। तो इसमें जो सबसे पहला टेस्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है, बहुत ही फेमस टेस्ट है, that is Fehling test. Fehling test कई बार पूछा जाता है एग्जाम में सीधे कि फेलिंग टेस्ट कौन सा टेस्ट होते हैं या फिर फेलिंग रिएजेंट कौन सा रिएजेंट होता है। तो फेलिंग रिएजेंट बनाने के लिए आपको सेवन परसेंट कॉपर सल्फेट को का सोल्यूशन तैयार करना है पानी में, जिसको हम सोल्यूशन ए नाम दे सकते हैं, ठीक है। दूसरा पहला सोल्यूशन क्या बनाएंगे, सेवन परसेंट कॉपर सल्फेट को लेना है, यानी सात ग्राम कॉपर सल्फेट को हंड्रेड एम एल वाटर तक में डिजोल्व कर लिए, that is solution one. उसके बाद twenty four gram of potassium hydroxide और twenty sorry thirty four point six gram of sodium potassium tartrate, इन दोनों को लेना है, मिक्स करना है और डिजोल्व कर लेना है हंड्रेड एम एल वाटर तक में। ये क्या कहलाएगा, सोल्यूशन बी। जब भी आपको यूज़ करना हो तब आप सोल्यूशन ए को सोल्यूशन बी में मिक्स कर लीजिए और आपका ये जो मिक्सर बनेगा सोल्यूशन ए और सोल्यूशन बी का, that is known as Fehling's reagent. अब इसको यूज़ कैसे करना है, इस टेस्ट को कैसे परफॉर्म करना है, दो एम एल फेलिंग्स रिएजेंट लीजिए जो अभी आपने बनाया, इन दोनों को मिला करके फेलिंग रिएजेंट बनेगा। टू एम एल Fehling reagent ले लेना है, फ्यू ड्रॉप्स आपका जो सैंपल सोल्यूशन है जिसको आपको चेक करना है उसको ले लीजिए, ठीक है। दोनों को लेकर के थोड़ी देर के लिए उसको बॉयल कर लीजिए, रेड और ब्राउन प्रेसिपिटेट प्राप्त होगा अगर लाल और ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट प्राप्त होता है इसका मतलब वहाँ पर रिड्यूसिंग शुगर जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये था हमारा फेलिंग्स टेस्ट। आइए अब बात करते हैं कौन सा टेस्ट, Benedict test. यहाँ पे भी रिएजेंट बनाना होगा। इसका रिएजेंट बनाने के लिए हमको seventeen point three gram sodium citrate, ठीक है, सोडियम सिट्रेट लेना है कितना, सत्रह दशमलव तीन ग्राम, और ten ten gram sodium carbonate को लेना है और उन दोनों को seventy five M L of water में डिजोल्व करना है। यानी seventy five M L water लेना है, seventeen point three gram sodium citrate देना है, टेन ग्राम सोडियम कार्बोनेट लेना है और इन तीनों को लेकर के एक साथ क्या बनाना है, एक सोल्यूशन तैयार करना है जिसको हम क्या नाम देंगे, सोल्यूशन वन। फिर हम एक दूसरे कंटेनर में one point seven three gram of copper sulphate ले लेंगे और उसको ट्वेंटी एम एल वाटर में क्या करेंगे, डिजोल्व करेंगे। कॉपर सल्फेट लेना है, कितना लेना है, one point seven three gram, और इसको डिजोल्व करना है ट्वेंटी एम एल वाटर में, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, सोल्यूशन बी। Now अब सोल्यूशन ए और सोल्यूशन बी दोनों को हमको क्या कर लेना है, डिजोल्व कर लेना है और वॉल्यूम मेकअप करना है कहाँ तक, हंड्रेड एम एल तक। ये पचहत्तर एम एल था, ये बीस एम एल था, तो करीब पंचानवे एम एल आपने तैयार किया, पाँच एम एल लगभग और वाटर मिला देंगे तो हंड्रेड एम एल तक वॉल्यूम मेकअप हो जाएगा, ठीक है। इसी को हम क्या कहेंगे, बेनेडिक्ट रिएजेंट। आइए अब इसको यूज़ करते हैं। Two M L of Benedict reagent ले लीजिए। टेस्ट कैसे परफॉर्म करेंगे देखिए, two M L Benedict solution reagent ले लेंगे या सोल्यूशन ले लेंगे और उसमें हमने तीन से चार ड्रॉप हमारा जो सैंपल का सोल्यूशन है जिसको हमको चेक करना है उसको लेंगे और इन दोनों को लेकर के बॉयल करेंगे थोड़ी देर के लिए। रेड प्रेसिपिटेट अगर मिल जाता है इसका मतलब वहाँ पर रिड्यूसिंग शुगर प्रेजेंट है, ठीक है। अगर रेड प्रेसिपिटेट नहीं आता है इसका मतलब नॉन रिड्यूसिंग शुगर वहाँ पर प्रेजेंट है। तो ये था हमारा Benedict test. आइए अब तीसरे प्रकार का टेस्ट परफॉर्म करते हैं जो कि मोनोसेक्राइड जो carbohydrates होते हैं उनको पकड़ने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। तो इसको करने के लिए सबसे पहला जो टेस्ट है वो है बारफोर्ड्स टेस्ट। इसमें भी रिएजेंट तैयार करना होगा। इसका रिएजेंट बहुत ही आसान है, थर्टीन पॉइंट थ्री यानी तेरह दशमलव तीन ग्राम कॉपर एसीटेट को लेना है और दो सौ एम एल ऑफ वाटर में उसको डिजोल्व करना है, प्लस उसमें हमको डालना है one point eight M L of glacial acetic acid, ठीक है। दो सौ एम एल वाटर और one point eight M L glacial acetic acid लेना है और उसमें मिलाना है seven sorry thirteen point three gram of copper acetate. ये बन जाएगा क्या हमारा इस टेस्ट का रिएजेंट। Now अब हमारा एक एम एल हमको क्या लेना है, टेस्ट सैंपल जिसमें हमको परफॉर्म करना है टेस्ट को। उसके बाद दो एम एल लेना है बारफोर्ड रिएजेंट जो अभी अभी हमने बनाया। इन दोनों को लेकर के एक मिनट के लिए, एक बात याद रखिएगा, एग्जैक्ट एक मिनट के लिए इसको हमको क्या करना होता है, बॉयल करना होता है। एक मिनट से ज़्यादा बॉयल करेंगे तब भी रिजेंट कलर आ जाएगा और वो डाइसेक्राइड्स के लिए भी होता है। डाइसेक्राइड भी सेम टेस्ट देते हैं, लेकिन जब उनको ज़्यादा देर के लिए गर्म करा जाता है, एक मिनट से ज़्यादा के लिए, तो एक मिनट के लिए गर्म करेंगे तो रेडिश ऑरेंज कलर जो है वो आपको मिलेगा। रेडिश ऑरेंज कलर जो मिलेगा तो रेडिश, सॉरी गलत लिखा हुआ है, रेडिश ऑरेंज कलर आपको मिलेगा, ठीक है। और ये रेडिश ऑरेंज कलर जो है वो इस बात को प्रूफ करेगा कि यहाँ पर मोनोसेक्राइड्स जो है वो प्रेजेंट हैं। दूसरा जो टेस्ट है जो कि कीटोनिक ग्रुप के लिए करते हैं, इसको हम लोग कहते हैं Seliwanoff test. Seliwanoff test के लिए भी रिएजेंट तैयार करना है, बहुत ही आसान है। रिसोर्सिनॉल लेना है, कितना, fifty M G. Fifty M G resorcinol को लेकर के hundred M L dilute H C L में क्या करना है, उसको डिजोल्व करना है। तो कीटोनिक ग्रुप को चेक चेक करने के लिए देखिए आप सभी को पता है कि जो ग्लूको सॉरी जो carbohydrates होते हैं वो जनरली मोनोसेक्राइड्स वाले दो तरीके के हो सकते हैं। एक में हो सकता है वहाँ पर कीटोनिक ग्रुप, दूसरे में हो सकता है वहाँ पर आपका एल्डिहाइडिक ग्रुप, ठीक है। तो कीटोनिक ग्रुप वाले जैसे कि आपके हो गए आ, सब सभी को पता है जैसे फ्रक्टोज, और आ, जो एल्डिहाइडिक वाले हैं जैसे ग्लूकोज। तो आपको फ्रक्टोज वाले को पता करना है, यानी कि हमको कीटोनिक ग्रुप पता करना है। तो हम सेलिनवान टेस्ट के साथ कर सकते हैं। फिफ्टी एम जी रिसोर्सिनॉल को hundred M L dilute H C L में ले लेंगे, ये हमारा रिएजेंट जो है वो तैयार हो जाएगा। अब टेस्ट कैसे परफॉर्म करेंगे? टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए few drops of test solution जो भी आपने लिया रिसोर्सिनॉल का सोल्यूशन तैयार किया है उसको लेना है, और प्री हीटेड रिएजेंट जो है सॉरी पहले sorry few drops of test solution लेना है जिसमें आपको टेस्ट परफॉर्म करना है, और five M L pre heated reagent जो अभी आपने रिएजेंट तैयार किया उसको थोड़ा सा देर पहले थोड़ी देर गर्म करके पाँच एम एल उसको लेना है, और इन दोनों को एक साथ लेकर के तीन मिनट के लिए क्या करना है, गर्म करना है। तीन मिनट के लिए गर्म करेंगे तो चेरी रेड कलर मिलेगा आपको। अगर चेरी रेड कलर आता है इसका मतलब वहाँ पे कीटोज शुगर है या कीटोज यानी कीटोन ग्रुप वाला मोनोसेक्राइड है, और अगर नहीं आता है इसका मतलब कि कीटोन ग्रुप वहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं, that is test for pentose sugar. अगर पेंटोज शुगर को पकड़ना है तो बायल्स टेस्ट करते हैं। ये टेस्ट करने के लिए रिएजेंट तैयार करना होगा। वो रिएजेंट कैसे बनेगा, ऑर्सिनॉल लेना है। ऑर्सिनॉल को one fifty M G orcinol को fifty fifty M L of H C L concentrated H C L के अंदर क्या करना है, डिजोल्व कर लेना है। तो one fifty milligram of orcinol को fifty M L of H C L में लेना लेना है। इसी को हम क्या कहेंगे, हमारा Baeyer's reagent. Now test perform करेंगे। पाँच एम एल बायल्स रिएजेंट जो भी अभी आपने बनाया उसको ले लीजिए, दो एम एल उसमें जो आपको सैंपल दिया गया है जिसको आपको परफॉर्म करना है उसको ले लीजिए, और इन दोनों को हीट करिए ऑन वाटर बाथ पे, ठीक है। ग्रीन कलर आएगा दस मिनट के अंदर। दस मिनट के लिए इसको गर्म करेंगे तो, या गर्म करने के बाद इसको छोड़ देंगे दस मिनट के लिए, तो गर्म गर्म में जब तीन ग्रीन कलर जो है वो दस मिनट के बाद आपको मिलेगा, और यही इस बात का प्रूफ होगा कि वहाँ पर पेंटोज शुगर प्रेजेंट है। आइए अब लास्ट टेस्ट है, that is test for galactose, जो कि आपके मोनोसेक्राइड टेस्ट के लिए करा जाता है। तो इसमें पहला है टॉलेंस फ्लूरोग्लूसिनॉल टेस्ट। फ्लोरोग्लूसिनॉल जो है वो ही हमारा क्या है, एज अ रिएजेंट टॉलेंस के लिए यूज़ करेंगे। तो हमको वन एम एल सोल्यूशन लेना है जिसको आपको टेस्ट करना है वो, और zero point five M L phloroglucinol का सोल्यूशन लेना है। Zero point five M L phloroglucinol लेना है, एक एम एल क्या लेना है, टेस्ट सोल्यूशन लेना है। इन दोनों को आपस में मिक्स करेंगे, थोड़ी देर बाद रेड कलर आएगा। अगर रेड कलर आएगा इसका मतलब वहाँ पे गैलेक्टोज प्रेजेंट है, अगर रेड कलर नहीं आएगा तो इसका मतलब गैलेक्टोज प्रेजेंट नहीं है। इसी तरीके से म्यूसिक म्यूसिक एसिड टेस्ट भी के परफॉर्म किया जा सकता है।
एक एम एल आप अपना टेस्ट सोल्यूशन ले लीजिए, zero point five M L उसमें dilute H N O three डालिए, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर इसको गर्म करिए वाटर बाथ पे करीब नब्बे मिनट के लिए। तो नब्बे मिनट तक यानी डेढ़ घंटे तक इन दोनों को लेकर के क्या करना है, गर्म करना है। उसके बाद फिर let let stand for overnight, यानी कि पूरी रात के लिए उसको क्या कर देना है, आपको छोड़ देना है, रात भर के लिए छोड़ देना है। सुबह जब आप उसमें देखेंगे तो वाइट क्रिस्टलाइन प्रेसिपिटेट उसमें प्राप्त होंगे। अगर वाइट क्रिस्टलाइन प्रेसिपिटेट आते हैं इसका मतलब गैलेक्टोज प्रेजेंट है, अगर वाइट क्रिस्टलाइन प्रेसिपिटेट नहीं आते हैं इसका मतलब गैलेक्टोज प्रेजेंट नहीं है। Next one is very important test and very useful test for polysaccharides, यानी कि पॉलीसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट को पकड़ने के लिए बहुत ही सिंपल सा टेस्ट है, that is iodine. Iodine जो है वो ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स बनाती है, जो कि एक वन फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होता है। आपके जो भी पॉलीसैकेराइड्स होते हैं उसमें वन फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज पाया जाता है, जैसे कि स्टार्च या ग्लाइकोजन में, तो उसके साथ रिएक्ट करके आयोडीन हमारी कॉम्प्लेक्स बना लेती है। वो जो कॉम्प्लेक्स बनता है वो ब्लू कलर का होता है, इसलिए ये इसका प्रिंसिपल है इस टेस्ट को परफॉर्म करने का। इसका रिएजेंट बनाएंगे, तीन ग्राम आयोडीन को लेना है, hundred M L of three percent potassium iodide K I solution, यानी आप पहले तीन परसेंट पोटेशियम आयोडाइड का सोल्यूशन तैयार करिए और उसको लेकर के फिर हमारा तीन ग्राम आयोडीन लेना है और इसके हंड्रेड एम एल में उसको क्या करना है, डिजोल्व करना है, यानी three grams of iodine in hundred M L of three percent potassium iodide solution, ठीक है। यही हमारा रिएजेंट के तरीके से यूज होगा। टेस्ट कैसे परफॉर्म करेंगे, few drops of test solution, जिसमें टेस्ट परफॉर्म करना है उसके कुछ ड्रॉप्स ले लीजिए, उसमें टू ड्रॉप्स क्या मिलाएंगे आप, zero point one normal H C L लेंगे यहाँ पे, ठीक है। Zero point one normal H C L का दो ड्रॉप लेंगे, हमारी तीन चार ड्रॉप आप टेस्ट सोल्यूशन ले लीजिए। इन दोनों को लेने के बाद इसमें दो ड्रॉप रिएजेंट, जो अभी आपने रिएजेंट बनाया है, दो ड्रॉप ऑफ आयोडीन रिएजेंट मिलाएंगे तो दो बातें होंगी। पहली चीज़ ये ब्लू कलर आएगा, अगर ब्लू कलर आएगा इसका मतलब वहाँ पे स्टार्च प्रेजेंट है, अगर ब्लू कलर ना करके ब्राउन कलर आएगा इसका मतलब वहाँ पे ग्लाइकोजन प्रेजेंट है। अगर ब्लू कलर आता है तो स्टार्च, ब्राउन कलर आता है तो ग्लाइकोजन। ये एक प्रकार के कंफर्मेशनरी टेस्ट भी हैं स्टार्च और ग्लाइकोजन के। Now the last but not the least, that is confirmatory test for carbohydrates. Confirmatory test for carbohydrate is also very important test, और इसके एक जो टेस्ट है जिसका नाम है phenyl hydrazine test, ये भी अपने नाम से ही पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, phenyl hydrazine test के नाम से। और ये जो टेस्ट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है for reducing mono and disaccharides. जो मोनोसेक्राइड्स और डाइसेक्राइड्स जो रिड्यूसिंग शुगर्स होती हैं उनको पकड़ने के लिए टेस्ट किया जाता है। कैसे होगा, जो कार्बोनिल ग्रुप है, जैसे मैंने पहले कहा कि मोनोसेक्राइड्स और डाइसेक्राइड्स में जो है कीटोनिक ग्रुप है और एल्डिहाइडिक ग्रुप है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्बोनिल ग्रुप। तो ये कार्बोनिल ग्रुप जो शुगर की है वो phenyl hydrazine के साथ क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं और क्रिस्टल्स ऑफ ओसाजोन्स बनाते हैं। तो osazone फॉर्मेशन भी हम लोग इसमें देख सकते हैं कि osazone फॉर्मेशन होता है, osazone के नाम से भी टेस्ट, osazone टेस्ट के नाम से भी ये आ सकता है। तो osazone टेस्ट के रूप में या क्रिस्टल्स ऑफ osazone बनाते हैं कौन, हमारा phenyl hydrazine carbonyl group of sugars के साथ, ठीक है। तो अब ये सेम ही एक ही टेस्ट कैसे अलग अलग शुगर्स को पहचानेंगे आप।
On the basis of shape, कौन जो क्रिस्टल्स बन रहे हैं उनका शेप कैसा है और ये जो क्रिस्टल्स बन रहे हैं वो कितना समय ले रहे हैं उसको बनाने में, ठीक है। तो कितना समय लगेगा टेस्ट क्रिस्टल्स को बनने में और कौन से शेप के क्रिस्टल्स बनेंगे, इस यही इस बात को निर्धारित करेगा कि कौन सा शुगर वहाँ पर प्रेजेंट है। अगर बात करें रिएजेंट की तो कैसे बनाएंगे आप, चालीस परसेंट phenyl hydrazine को लेना है, phenyl hydrazine हाइड्रोक्लोराइड को लेना है चालीस परसेंट और साठ परसेंट सोडियम एसीटेट का मिक्सचर लेना है। जैसे मान लीजिए आपको दस ग्राम आप बना रहे हैं तो चार ग्राम आप क्या लेंगे, phenyl hydrazine हाइड्रोक्लोराइड, और छः ग्राम आप लेंगे सोडियम एसीटेट, और इन दोनों को लेकर के, सॉलिड है दोनों, दोनों सॉलिड को लेकर के पिस्टल मोटार की मदद से उसको क्या करेंगे, मिक्स करेंगे और एक होमोजेनस मिक्सचर जो है, सॉलिड मिक्सचर जो है आप तैयार करेंगे, ठीक है। अब आइए टेस्ट परफॉर्म करते हैं। टेस्ट परफॉर्म करने के लिए टू ग्राम आपका, सॉरी टू एम एल जो भी हमारा टेस्ट सोल्यूशन है उसको ले लेंगे, वन स्पैचुला जो रिएजेंट अभी आपने बनाया phenyl hydra hydrazine hydrate hydrochloride का और सोडियम एसीटेट का, इस मिक्सचर को ले लेना है और इन दोनों को एक साथ लेकर के बॉयल करना है ऑन वाटर बाथ, ठीक है। उसके बाद फिर क्या करना है, नोट डाउन the जो बॉयल करने के बाद क्या करेंगे, उसको ठंडा करेंगे, ठंडा करेंगे और टाइम देखेंगे कि फॉर्मेशन ऑफ क्रिस्टल में कितना समय लग रहा है, ठीक है, उसको नोट डाउन करेंगे। और उसके बाद फिर जो भी क्रिस्टल्स आएंगे उसको आप माइक्रोस्कोप में ले जाकर के चेक कर सकते हैं कि किस क्या इसका शेप आ रहा है, माइक्रोस्कोप की मदद से आप उसको चेक करेंगे। अब आइए अलग अलग समय पर जो क्रिस्टल का शेप बनेगा उसके हिसाब से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट carbohydrates को पकड़ेंगे। सबसे पहले अगर दो से तीन मिनट के अंदर येलो क्रिस्टल्स आते हैं और वो निडल शेप के होते हैं, यानी सुई के जैसे नुकीले नुकीले शेप के क्रिस्टल्स बनते हैं, तो फ्रक्टोज है वहाँ पे। निडल शेप क्रिस्टल्स बन रहे हैं लेकिन पाँच से सात मिनट लग रहा है उसको करने में, तो वहाँ पे क्या होगा, ग्लूकोज होगा। पंद्रह से बीस मिनट लग रहे हैं क्रिस्टल्स बनने में और वो क्रिस्टल्स जो बन रहे हैं वो ब्रोकन ग्लास लाइक क्रिस्टल्स हो रहे हैं, जैसे शीशे को तोड़ देते हैं, टूटे हुए शीशे के टुकड़ों के जैसा दिखेंगे क्रिस्टल्स आपको, तो वहाँ पे क्या होगा, गैलेक्टोज होगा। पैंतालीस से पचास मिनट अगर लग रहे हैं और बैडमिंटन शेप, जैसे बैडमिंटन होता है ना, बैडमिंटन ऐसा होता है जैसा, ठीक है, तो बैडमिंटन शेप का क्रिस्टल्स बन रहा है जो कि सॉल्यूबल है half hot water hot water में। अगर इन जो क्रिस्टल्स बन रहे हैं उनको हाफ पानी हाफ सॉरी हॉट वाटर आप लेंगे तो उसमें क्या हो जाएंगे, डिजोल्व हो जाएंगे। तो इन क्रिस्टल्स को पैंतालीस से पचास मिनट लगने में बन रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे कि लैक्टोज है वहाँ पे। पैंतीस से पैंतालीस मिनट लग रहा है लेकिन स्टार शेप्ड क्रिस्टल्स बन रहे हैं, स्टार जैसा शेप में क्रिस्टल बन रहा है, तो वहाँ पे क्या होगा, माल्टोज होगा। आठ से दस मिनट लग रहे हैं लेकिन चॉक पाउडर शेप क्रिस्टल्स बन रहे हैं, जैसे चॉक का पाउडर करते हैं आप तो प्रेसिपिटेट टाइप का बनता है, वैसा अगर क्रिस्टल्स बन रहा होगा तो एराबिनोज होगा वहाँ पे। छः से सात मिनट लग रहे हैं और फ्लावर के शेप जैसा क्रिस्टल्स बन रहा है। सिर्फ देखिए, अब आप स्टार और फ्लावर में कंफ्यूज हो सकते हैं कि स्टार भी एक जैसा लगेगा, फ्लावर भी एक जैसा लग सकता है, लेकिन यहाँ पे पैंतीस से पैंतालीस मिनट लग रहा है, यानी आपने टेस्ट परफॉर्म करके रख दिया ठंडा होने के लिए, पैंतीस से पैंतालीस मिनट बाद आपको क्रिस्टल्स मिल रहे हैं। लेकिन अगर छः से सात मिनट में ही क्रिस्टल्स मिल जाएंगे और वो क्रिस्टल्स फ्लावर शेप के होंगे तो समझ जाइएगा कि वहाँ पे क्या है, जाइलोज है। तीन से सात मिनट लग रहे हैं और निडल शेप क्रिस्टल्स मिल रहा है लेकिन वो हाइड्रोलिसिस के बाद मिल रहा है, तो वहाँ पे क्या होगा, सुक्रोज होगा। तो ये जो टेस्ट थे ये थे कार्बोहाइड्रेट को पकड़ने के लिए test, different different test perform किए जाते हैं। लगभग सभी इंपॉर्टेंट टेस्ट को मैंने इंक्लूड करने की कोशिश की, और भी सारे टेस्ट हैं जो कि carbohydrates के लिए किए जाते हैं, बट जो इंपॉर्टेंट टेस्ट है वो मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। होप करता हूँ कि आपको समझ में आएगा और इस टेस्ट को आप इसी तरीके से लैब में भी परफॉर्म कर सकते हैं और रिएजेंट्स बना सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं आंसर करने की कोशिश करूँगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।